Hello student, I am Leelam Chandrakar from Geology Department आज का हमारा topic है larval stage of fasciola hepatica इस lecture में हम fasciola hepatica के different larval stages को देखेंगे इस से पहले वाली lecture में हमने fasciola hepatica के egg के development को देखा था तो जो capsulated egg होता है उसी के अंदर इनके larva का formation होता है और fasciola hepatica के life cycle में 5 larval stage देखने को मिलती है इसमें सिर्फ फर्स्ट जो larval है उसको बोला जाता है मीरा सीडियम लार्वा सेकेंड लार्वा है sporocyst larva, थर्ड है radial larva, फोर्थ है सरकेरिया लार्वा और फिफ्थ होता है मेटा सरकेरिया लार्वा तो इसमें पहले हम देखेंगे मीरा सीडियम लार्वा को तो fasciola hepatica के life cycle का ये first larval stage होती है जो की capsulated egg के अंदर इसका formation होता है तो इसमें पहले हम देखते हैं मीरा सीडियम लार्वा के external structure को तो इसकी जो body होती है वो लगभग 0.07 mm long होता है और ये बहुत छोटा और over saved का होता है तो अगर इसके structure को देखो तो ये है एक मीरा सीडियम लार्वा ये मीरा सीडियम लार्वा का external structure है और ये है इनका internal structure तो इसके जो body है वो over saved का होता है और इसके चारों तरब सीलिया पाय जाते हैं तो अगर इसके body को देखोगे तो इसके body के चारों चोटा-चोटा hair like structure दिखाए देगा जिसको बोला जाता है सीलिया ठीक है और इनके body का जो anterior end है तो ये इनके body का anterior end होता है मतब की आगे वाला portion होता है और ये है इसके body का posterior end तो इनके body का जो anterior end है वो posterior end के picture थोड़ा चोड़ा होता है और इनके anterior end में एक छोटा सा इस प्रकार से उभार दिखाई देता है इसको बोला जाता है apical papilla ठीक है इन दार्वा का जो body है वो 21 hexagonal epidermal plates से covered होता है तो अगर आप इनके body में देखोगे तो इस प्रकार से hexagonal epidermal plates दिखाए देंगे जिसकी संख्या 21 होती है और ये जो plate है वो 5 रॉस में arrange रहती है इन में से 1st और 2nd रॉम में 6-6 plate होती है 3rd रॉम में 3 plate 4th रॉम में 4 और 5th रॉम में 2 plate होती है ठीक है और ये है इसका eye spot अब देखते हैं इसके internal structure को तो मीरा सीडम लार्वा के body के अंदर apical papilla के center में एक pouch like structure दिखाई देता है जिसे बोला जाता है apical gland तो ये है इसका apical papilla और जो apical papilla है उसके center में एक pouch की तरह इस प्रकार से pouch की तरह structure दिखाई देगी इसी को बोला जाता है apical gland इसके अंदर granular cytoplasm और nucleus पाया जाते हैं अब apical gland के पास ही one pair unicellular penetration gland भी पाया जाती है तो यह है यह वाला जो structure है यह penetration gland जिसकी संख्याद दो होती है मतब कि यह pair में प्रजेंट होते हैं ठीक है जो अपने pore के द्वारा apical papilla के पास यह open होती है इसके बाद इसकी second rock की epidermis plate के नीचे एक बड़ा सा brain ठीक है यह है इसका brain ठीक है और उससे जुड़ी हुए nerve fibers होते हैं लार्वा के body के पीछे वाले part में germ cells का समूँ हो पाया जाता है अब यह जो miracidium larva है यह water में 60 रूप से तैयरता रहता है और इस time यह food grant करना बंद कर पाद रहती हैं इस time यह feeding नहीं करते हैं के water में यह अपने secondary host को ढूंडते रहती है और इसका secondary host है वो होता है ने प्रेमरी host इसका seep होता है और secondary host होता है इसका snail है और जब यह किसी भी वस्तू के contact में आता है तो उनमें enter करने की पारता है अब जैसी ही अपने secondary host snail के contact में आता है यह उनके body में एंटर कर pulmonary chamber से होते हुए digestive gland में पहुंच जाता है ठीक है इस टाइम लार्वा की cilia जो वो नस्ट हो जाती है और लगभग 14 दिन में different type के changes होने के बाद यह दूसरी larva stage में change होती है जिसे बोला जाता है sporocyst larva ठीक है तो water में स्वसंत रूप से तैनने वाले मीरा सीडियम लार्वा को अगर इसका secondary host 24 गंटे के अंदर नहीं मिलते तो यह खुद ही मर जाते हैं उसके बाद second जो लार्वा है वो है sporocyst larva ठीक है और यह मीरा सीडियम लार्वा से बनते हैं ठीक है तो अगर इसके structure को देखोगे तो यह है एक sporocyst larva में लार्वा की जो body है वो cuticle के thin layer से cover होता है ठीक है इसके अलावा eye spot और brain भी गायब हो जाते हैं ठीक है अब यह host के tissue से अपने nutrition लेते रहते हैं उसके बाद इसकी germ से जो है वो divide होकर के बहुत से blastula बनाती है फिर blastula और gastula stage radial larva को बनाती है तो एक sporocyst larva के अंदर लगभग 5-8 radial larva का formation होता है ठीक है तो इसमें जो third larval stage है वो है radial फैसियोला ही पैटिकर के life cycle का यह third stage होता है जो कि sporocyst larva से बनते हैं ठीक है प्रतेक radial larva जो है वो लंबा और बेलनाकार होता है और यह 1.3 से 1.6 mm लंबा होता है ठीक है अब अगर इसके structure को देखोगे तो यह है एक radial larva जो radial larva है इसके body का जो आगे वाला पार्ट है उसमें एक छोटा सा mouth होता है ठीक है और बॉडी के आगे वाले पार्ट के पास ही एक muscular collar भी प्रेजेंट होते हैं collar के ठीक पीछे एक permanent birth pore होता है ठीक है अब बॉडी के अंदर parent कैमा होता है जिसमें जर्म सेज और फ्लेम सेज पाए जाते हैं ठीक है तो यह है जर्म सेज और यहाँ प और इनके body के posterior end के पास one pair लेपेट से होता है रेडिया अपने host के tissue को खाता हुआ movement करता रहता है अब जब summer month में जब इसको परियापत मात्र में food उपलब्द हो जाता है तब इसमें पाएज आने वाली जो जर्म सेज है वो daughter radia का formation करती है जो की morphologically अपने parent के समान ही होते है अब winter में ये next larval stage में convert होता है जिसको बोला जाता है सरकेरिया लार्वा तो इसमें जो fourth larval stage है वो है सरकेरिया लार्वा ये जो ये फैसियोला हीपैटिका के life cycle की fourth larval stage होती है जो की radial larva से बनते हैं ठीक है सरकेरिया लार्वा जो ये वो radial larva की birth support से बाहर आ करके snail के digestive gland में पहुँच जाते हैं अगर सरकेरिया लार्वा की structure को देखें तो इनकी body जो ये वो completely develop होती है इसका body goal और oval saved का होता है और साथ ही इसमें तैने के लिए एक tail भी present होते हैं ठीक है और इनके body wall के नीचे अनेक cystogenous gland की cells पाए जाती है साथ ही इनके elementary canal जो है वो अच्छी तरीके से develop होते हैं इनका जो elementary canal है वो mouth से start होता है ठीक है फिर ये आगे pharynx में open होगा pharynx आगे के और isophagus में और isophagus intestine में open होते हैं ठीक है साथ ही इसमें दो सकर्स भी दिखाए देते हैं इसमें से oral सकर्स जो है वो mouth के चार और प्रेजेंट होता है और दूसरा जो सकर्स है उसको बोला जाता है acetabulum ठीक हैं इसके intestinal cavity के अंदर बहुत सारी germs, phlems और excretory duct अपाई जाती हैं अब mature जो circular larva है ये host के tissue से होता हुआ host के pulmonary sac में चला जाता है और वहां से वो बाहर water में निकल जाते हैं मतब कि ये अपने secondary host snail के body से बाहर आ जाता है जो circular larva है वो अब miracidium को snail के body में enter करने और circular larva बन करके host के body से बाहर निकलने में लगभग 35-65 दिन का समय लग जाता है snail से बाहर आने के लिए जो circular larva है उसको 9 degree centigrade से 26 degree centigrade कर जो temperature है वो उसके लिए favorable होता है ठीक है अब सर के लिए snail के body से निकलने के बाद water में तैरता रहता है या फिर घास या फिर किसी भी aquatic plant की लिप पर ये रहता है इस प्रकार 2 या 3 दिन बाद इसकी जो tail है वो disappear हो जाती है और ये किसी aquatic plant से जाकर के चिपक जाते हैं अब इसके बाद इसके सिस्टोजीनस क्लेंट से एक चीप चीप पादाथा का सिक्रीशन होता है और ये उससे अपने body के चारों और एक ठीक कड़ा सिस्ट का formation कर लेता है इसके बाद ये अब नेक्स्ट लार्वल स्टेज में convert हो जाता है जिसको बोला जाता है मेटा सर के लिया लार्वा तो इसमें फिफ्ट जो लार्वल स्टेज होती है वो है मेटा सर के लिया लार्वा मेटा सर के लिया लार्वा जो है वो फैसियोला ही पैटिका के life cycle का सबस बहुंत के से सकते हैं से उसका कब सब्सक्राइन के सुछ रहे से सब्सक्यान वे रहे सब्सक्राइब और यह mature होते हैं और एक mature fluke के समान ही दिखाई देता है इतके body के चार ओर cuticle का एक layer होता है जिसे हम sister wall कहते हैं इनके body में बहुत सी संख्या में flame cells पाय जाती है इसमें sister genus gland भी disappear हो जाते हैं और body के अंदर germ cells पाय जाती है अब यह larva एडल्ट फैसियोला में तभी change होगा जब यह अपने primary host सीप के body के अंदर होगा तो aquatic plant की पत्तियों पर असंग के मेटा सर के लिए larva चिपके हुए पाय जाते हैं क्योंकि जो सीप है जो भेड होती है वो इन aquatic grass को खाती है जिस पर मेटा सर के लिए larva जो हो लगे होती है तो grass के साथ मेटा सर के लिए larva इनके जो सीप है उनके intestine में पहुँच जाते है जब intestine में जाते हैं तो इसका जो कड़ा सिष्ट होता है वो host के digestive juice से घुल जाते है और जो parasite है वो sister से बहा निकल जाते है अब यह liver की tissue को खाकर 5-6 week में अकार में बढ़ जाता है इसके बाद यह bile duct में आ जाता है यहां पर यह स्थीर हो इस्थीर होकर sexually mature हो जाती है उसके बाद फिर फिर से यह एक ले करने स्टार्ट कर देता है और इस प्रकार से इसका जो life cycle है वो चलता रहता है ठीक है